YouTube पर शॉर्ट्स के अंदर मैंने इस सीरीज़ की कुछ क्लिप्स देखी थी, कुछ ऐसे प्यार मोहब्बत वाली जो क्लिप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मुझे बार बार ऐसे तरीके से सजेस्ट हो रही थी और मैंने उसको देखा और मुझे लगा कि यार ये वाली कौन सी सीरीज़ है जिसको देखना चाहिए। इस सीरीज़ का नाम है Jehanabad. जब मैंने इसको देखना शुरू किया तो तकरीबन एक जो एपिसोड है उसकी जो लेंथ है वो 30 मिनट के आसपास है और ऐसे 10 एपिसोड हैं, तो आप मान सकते हो कि इस पूरी सीरीज़ को आपको देखना है तो 5 घंटे इस सीरीज़ को देना होगा। अब ये जो समय है 5 घंटे इस सीरीज़ को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, जब आप ये पूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा। खैर, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस सीरीज़ के अंदर जो कहानी है वो क्या देखने को मिलती है। एक्चुअल में इसमें बार बार आप लोगों को सुनने को मिलेगा कि इसमें Love और War जो है इस पे मेन फोकस किया गया है। Love इन the sense कि इसमें जो बात की गई है दो इंसानों की, एक कस्तूरी मिश्रा है जो एक स्टूडेंट है, वो अपने टीचर से प्यार कर बैठती है जिसका नाम होता है अभिमन्यु सिंह। अब इन दोनों का प्यार क्या रंग लाता है, क्या नए मोड़ आते हैं, क्या इनके पीछे राज हैं या फिर कैसे प्रॉब्लम इनके बीच में आती है, एक तो ये इनका दिखाई गई है। दूसरा जो War एक सिचुएशन इसके अंदर दिखाई गई है, War तो इन्होंने नाम दे दिया, लेकिन एक तरीके से जो सिचुएशन इसमें आती है कि नक्सलवाद, जो लोग जो नक्सलवाद हैं या नक्सली जो हैं वो सरकार से डिमांड कर रहे हैं अपने हक की, अपने आज़ादी की। अब ये जो आज़ादी शब्द इसमें बार बार बोला जाता है या फिर कहते हैं कि हमें ऐसी लाइफस्टाइल चाहिए, हमें ऐसी मतलब हमें एक आम जीवन चाहिए, सरकार हमारे साथ भेदभाव करती है, अब वो आज़ादी की बात करते हैं। अब मैं ये जब सीरीज़ देख रहा था बार बार मेरे दिमाग में ख्याल आ रहा था यार कौन सी आज़ादी की बात कर रहे हो, क्या मैं जिस देश में मैं रह रहा हूँ क्या उसमें आज़ादी नहीं है, क्या इक्वलिटी यहाँ नहीं है, क्या अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं मिली? देखो अपॉर्चुनिटी मिली तभी मैंने एक गवर्नमेंट जॉब भी मैंने पाई यार, वो सारे संसाधन सरकार ने पेश किए, उन सब चीज़ों को मैंने यूज़ करते हुए एक अच्छी जॉब मैंने पाई। लेकिन इन लोगों का मुझे समझ नहीं आता कि कौन सी आज़ादी की बात करते हैं। लेकिन एक चीज़ जो मुझे फील हुई ये सीरीज़ देखते वक्त वो ये कि राइटर ने इनके मज़े ले लिए हैं। मज़े इन the sense कि यार इतने बेढंगे तरीके से नक्सलवाद को इन्होंने दिखाया है, जैसे हंसी आती है वो जिस तरीके से चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं। इसके अलावा इस सीरीज़ में पॉलिटिक्स भी है। देखो मुझे पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब न्यूज़पेपर जब मैं पढ़ता हूँ तो पॉलिटिक्स पे बहुत ज़्यादा फोकस रहता है और कुछ सब्जेक्ट जो हैं वो पॉलिटिक्स से मुझे पसंद ही आते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, जब इसको पढ़ता हूँ बहुत सारी चीज़ें मुझे समझने को मिलती हैं। तो मुझे एक इच्छा थी कि यार इसमें पॉलिटिक्स तो ऑब्वियसली नक्सलवाद है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाएंगी, लेकिन वैसा नहीं है। हाँ है, पूरी सीरीज़ में पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स है, लेकिन वो पॉलिटिक्स पे कोई महत्व नहीं है। I hope so आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। अब देखो इस सीरीज़ को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए तो उसके बारे में चर्चा करें तो मुझे पूरी सीरीज़ देखने के बाद कहीं पर भी ऐसा फील हुआ नहीं कि यार ये सीरीज़ देखने लायक है। ये मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ, शायद आपको ये सब चीज़ें पसंद आ जाएँ। और एक जो सीरीज़ की आप मेन जो आप बात याद रखें या फिर ध्यान रखें वो ये कि देखो कोई भी सीरीज़ बनाता है या मूवी बनाता है, ऑब्वियसली उसकी एक विचारधारा होती है, वो किसी ना किसी आइडियोलॉजी से प्रभावित होता है कि भाई वो क्या दिखाएगा वो उसके उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसने क्या देखा, क्या उसने अपनाया। कोई देश हित में बनाता है, कोई देश विरोध में बनाता है, या फिर कुछ चीज़ें ऐसी उजागर करने की कोशिश करता है जो है भी नहीं, लेकिन उसको बढ़ा चढ़ा के दिखाना। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि जिसे इस सीरीज़ के अंदर जो हमें देखने को मिला लाल सलाम, जैसे कम्युनिज्म की जो विचारधारा इसके अंदर दिखाई गई है। कम्युनिस्ट जो एक शब्द होता है ना, मैंने जो बहुत इसके ऊपर पढ़ा है, जाना भी है, और ये जैसी विचारधारा है। देखिए 1991 के अंदर रूस के अंदर जब यूएसएसआर हुआ करता था और उसका विघटन हुआ, 15 देशों में वो टूटा। वो क्यों टूटा, यूएसएसआर टूटने का वजह क्या था? बहुत सारी इसमें आप देखेंगे तो जो देश बन के निकले थे उसमें विचारधारा, आप विचारधारा देखिए, कम्युनिज्म की जो विचारधारा चली थी जिस कारण जो है वहाँ पर वो विघटन हुआ था। और भी बहुत सारे देश है जो कम्युनिस्ट विचारधारा के कारण जो है प्रताड़ना सह रहे हैं या फिर जिन्होंने सही है। बहुत सारे देशों के हमारे सामने एक जो मूवी मैंने देखी थी, एंजेलिना जोली जी ने वो बनाई थी, उस मूवी का नाम याद नहीं आ रहा मुझे, my father for the last day ऐसा कुछ करके मुझे है याद आ रहा है, मैंने उसका रिव्यू भी कर रखा है। तो उसके अंदर जैसे कम्युनिज्म की जो विचारधारा है वो मैंने देखी थी वहाँ पे, तो वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर परोसा जा रहा है, एक सीरीज़ और मैंने देखी है गर्मी करके, उसका अलग से रिव्यू करूँगा, तो वहाँ पर भी कम्युनिज्म के ऊपर एक तरीके से उसको प्रमोट किया गया कि देखिए कम्युनिस्ट कितनी अच्छी विचारधारा रखते हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ये देश में इक्वलिटी लाना चाहते हैं। अगर आप इनको ऊपरी तौर पर देखें ना तो आपको कानों में बहुत एक मधुर संगीत आपको सुनाई देगा, लेकिन एक्चुअल में ये बहुत ज़्यादा कड़वा है या फिर कहेंगे एक जहर है। अभी फ़िलहाल भारत के अंदर कुछ एक जगह है जहाँ पर ये कम्युनिज्म की विचारधारा पनप रही है, लेकिन बाकी भारत के अंदर ऐसा कुछ है नहीं। मैं ये तमाम बातें आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ कि देखिए आप कोई भी सीरीज़ या मूवी देखें तो थोड़ा बहुत पहले उसके बारे में पढ़ लें, रिसर्च कर लें कि क्या वो सब चीज़ें दिखाई गई हैं, नहीं दिखाई गई हैं, जो वो सच हैं क्या हैं। आप अपने बिहाफ पे थोड़ा बहुत रिसर्च करके उस मूवी या सीरीज़ को देखें। यार ऐसा इसलिए है क्योंकि जो मेकर्स होते हैं ना वो सच को पूरा दिखाते नहीं हैं, या तो उन्हें पता नहीं होता या पता होता वो तोड़ मरोड़ के आप लोगों के सामने वो पेश कर देते हैं, जिससे आपके अंदर भी एक ऐसी विचारधारा पनपने लग जाती है कि यार सरकार तो बुरी है, सरकार तो गलत ही करेगी। वो आप कभी भी पॉजिटिव साइड सरकार का देखेंगे ही नहीं, आप हमेशा उस नेगेटिव साइड को देखेंगे, यहाँ पर उसकी विरोध के बात करेंगे, मतलब एक अराजकता का भाव आपके अंदर पनपने को होगा। ऐसा ये जो सीरीज़ है या फिर जो मेकर्स है वो ऐसा करने की कोशिश करते हैं। एक और जो चीज़ मुझे इस सीरीज़ के अंदर खटकी वो ये कि जैसे एक पुत्री जो या फिर एक जो बेटी जो है वो अपने पिता या माता पिता से जिस तरीके से बात करती है सेक्स को लेकर, यार मुझे ये बड़ा ही अजीब सा लगा कि एक बेटी अपने पिता को बोल रही है सेक्स को लेकर, वहाँ पर कैसे वो खुलेआम उससे बात कर रही है, या फिर जैसे यहाँ पर जो सोच दिखाई जाती है कि यहाँ पर एक बेटी अपनी माँ से कैसे बात करे, तो वो सब चीज़ें देखी तो यार लगता है कि यार बॉलीवुड वालों ने जिस तरीके से एक भारतीय संस्कृति, कल्चर, जिस तरीके का हमारा रहन सहन है उसको कैसे बिगाड़ने पे तुले हुए हैं। और यकीन मानो कि bollywood का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है भारतीय संस्कृति को बर्बाद करने में। इन्होंने बहुत ज़्यादा गंद दिखाया है, वेस्टर्न कल्चर को बहुत ज़्यादा प्रभावी कर दिया कि वेस्टर्न कल्चर वाले सही हैं, लिव इन में जो रह रहे हैं वो सब चीज़ें सही हैं। ये ऐसी ऐसी थॉट प्रोसेस हमारे देश के अंदर लाकर उन्होंने इसको ग्लोरीफाई किया है, बावजूद इसके कि हमारे देश की संस्कृति को ऊपर लाने की या उनको समझाने की या लोगों को बताने की कि देखिए इसमें कितनी पावर है या आप इस तरीके से जिएंगे तो आपको अपने जीवन में क्या क्या मिल सकता है, ये कुछ नहीं दिखाएंगे। लेकिन हाँ, वेस्टर्न कल्चर के नाम पे ये गंद जरूर इस देश में लेके आ जाएंगे। खैर मेरी तरफ से तो देखो इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 1 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो मैं तो बिल्कुल भी इसको डेफिनेटली नोट, मैं मतलब इसको सजेस्ट ही नहीं करूँगा। 5 घंटे हैं, आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करिए, आप कुछ अच्छा पढ़िए या फिर कुछ अच्छी चीज़ें देखिए जिससे आपकी ग्रोथ हो, माइंड ग्रोथ मतलब माइंड की ग्रोथ हो, आप अपनी पर्सनैलिटी में डेवलप कर सकें। लेकिन इन जैसी सीरीज़ या मूवी देखने से मुझे नहीं लगता कि आप लोगों के दिमाग में कुछ अच्छा ग्रो हो पाएगा या फिर आप कुछ अच्छी चीज़ें सीख पाएंगे। एक चिड़चिड़ापन जरूर आ जाएगा इस सीरीज़ को देखकर। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।